इस्टर्न इंडिया रिजिनल कॉंसिल अइसी एए फिर्टी सेवन्थ रिजिनल कॉंफरेंस उतिष्ठित जाग्रत अवेकनिंग देचेंज विदीन 23rd and 24th December 2022 बिश्वांगला कॉंवेंशन सेंटर कोलकाता में देश दुनिया से स्पीकर्स करेंगे शिर्कत कोरोना को देकर मात दो साल बाद बहतर शुरुआत आईसी एए आई की कहानी सुनिये इनकी जुबानी यह इस्टिन इंडिया का पहला कार्बन नीट्रिल कंफरेंस होगा आप लोग जरूर जरूर पधारिया और इस कंफरेंस का इस्सा बनी है EIRC of ICI आप सब का स्वागत करने के लिए उत्सुख जैसे कि आप सब जानते हैं 23 और 24 डिसेंबर को ना 47th Regional Conference बिश्व बांगला Convention Center में हो रहा है यहां पर बहुत सारे speakers आ रहे हैं जो topics like social audit, sustainability reporting, economics के काफी topics पे चर्चे होगे independence of auditor पे चर्चा होगी इस तरीके के future oriented topics हैं इस बार की 47th Regional Conference रखे होए हैं on 23rd and 24th आशा करता हूं आप सब chartered accountants जरूर जोइन करेंगे looking forward to seeing you there मुझी यह बता के बड़ी खुशी हो रही है कि हमारा यह 47th Regional Council of Eastern India Regional Council of ICI अर्गनाइज़ हो रहा है 23rd and 24th December को विस्व वांगला में इसमें सबसे खास बात यह है कि इसमें दो बदमेस्री स्पीकर पहला स्विदर वेंबू जो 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 हो कॉर्परेशन का मालिक है और दूसरा आनल जुनजुनवाला जो प्रोफेसर फ्रम आयाटी है वो इसमें भाग ले रहे हैं दूसरी खास बात यह है कि इसमें संजीर सान्यार जी आ रहे हैं जो मेंबर तू एडवाइजरी कॉंसल और प्राइम मिनिस्टर आफ इंडिया वो भाग ले रहे हैं और कई दिगग स्पीकर जिसमें से एक स्पीकर जो मोटिवेशन पे वो लेगे इतेंदर बादवा जी जो कॉलंबिया बिजन स्कू इस बात को घ्यान में रखते हैं इस बारेजन कॉंट्रेस का अप्ति मरखा गया है उक्तिष्टत जातर मीनिक अवेक्टिंग दचेंज मीनिक हमारे आसपास के माहौल में हमेसा कभी एक्ट, कभी डेवलेशन्स, कभी प्रविजन्स, कभी एक्स्पेटेसन्स चेंज होती है इस ने बतलाओं ने हम चाट्रेदे कांटेट को कई अउसर भी प्रदान कोई जिस पे हम चर्चा करेंगे हैं जो की फ्यूचरिस्टिक टॉपिक्स है और सभी को काफी हेल्प करेगा आपके फ्यूचर को प्लाइन करने में साथ ही साथ 23 तारिक को एक कल्चरल इवनिंग भी रखा गया है जहां सब नेट्वर्किंग और फेलोसिट करके इंजॉई करेंगे धन्यवाद अपने इलाके की खबरों को जानने के लिए इवाशक्ती चैनल को सब्सक्राइब करें